तो आज हम बनाने वाले M30S तरसल यह फोन में प्रॉब्लम यह है यह फोन है Hang On Logo तो कस्टमर ने कहा हमें कि यह फोन एटोमेटिक पहले रिस्टार्ट हुआ उसके बाद से Hang On Logo चले गया कभी-कभी हम चार्जिंग पर लगाते हैं तो सिफ चार्जिंग लोगो का सिंबॉल आता है और कुछ रिस्पॉंस नहीं देता है तो अभी हम फड़ाफ़ण इसे ओपन कर लेते हैं और ओपन करने के बाद आ जाएगे हमारे Maicroscope स्कूरीन पर तो यह द क्या पूरा फ्रेश फ़ोन है अभी तक क्यों कि को खना नहीं है तो अभी हम फड़ाफ़ण इसके शिचल्ड ओपन कर लेता है दिख लीजा है आराम से लिकालना है शिड लकल चुकी है हमारी इस पे माईकरोन की रॉम है तो सबसे बहुए हम इसकी रॉमไ-स utilizar उसे उठा लेंगे हिट मार के और हिट हमें जादा हिट तेज नहीं करना है नहीं तो हमारी माईकरोन की रॉम खराब हो सकती है तो देख लिजे इस तरीके से हमने CPO को भी cutting कर चुका है तो अभी हम paste लगा के इसे heat मारेंगे अच्छी तरीके से और ये उपर में जो ball दिख रहे हैं ये पिगलने चाहिए देख लिजे इस तरीके से तो अभी हम इसको गरम कर रहे हैं तो धीरे धीरे ब्लेट दालना एकदम आराम से और तरह ताखट भी नहीं लगानी है क्योंकि अंदर में जो है glass IC रहती है glass IC अगर damage हो गई तो ये phone फिर कभी नहीं बनेगा और ये phone बनाते टाइम बड़े हमें आराम से बनाना पड़ता है तो देख लिजी हमने light IC जो display IC रहती है वो भी लिकाल चुका है इसले लिकाल चुका है कई बर क्या होता है जब हम प्रोसेसर उतारते है तो वो light IC जो है dry हो जाती है तो देख लिजी हमारा प्रोसेसर जो है नीट एंड क्लीन हो चुका है तो हमें इसे दो से तीन बार क्लीन कर लेंगे अच्छी तरीके से तो अभी बारी आ जाती है इसके उपर साइट की रिबॉलिंग की तो देख लिजी अभी एक बार रिबॉल कर दीजी अभी दूसरी बार रिबॉल कर दीए अभी जो शॉट हो रहा है यहां पर हमने यूबी ग्लू से साफ कर दिया है और आईसी रिबॉल कर दिया है तो देख लिजी दो से तीन बार में हमने आईसी रिबॉल कर दिया है अभी जहां जहां शॉटिंग का एरिया है महां महां हमें यूबी ग्लू लगा देना है कि जब हम आईसी बठा लें कि शॉर्ट ना हो तो देख लिए पेस्ट लगा के अभी हमने हिट मार दिया है इसके बाद हम मदर बोड में फिट करेंगे जहां है अमें रखना है और दिरे-दिरे हीट मारना एक दम आराम से कि हमारे बॉल नीचे शॉर्ट ना हो अभी हमने हलकी हoking पे दिरे-दिरे हीट मार रेहे तो बीरे दिले और जो आइसी में से पेस्ट है वो भार आ चुका है इसका मतलब यह हमारी आइसी सीप्यों बैठ चुक है अभी उपर भी हम पेस्ट लगाके हैं इसलिए उपर के जो बॉल जगे पे नहीं होंगे वह जगे पर आजेंगे अब बारिया जाती है हमारी रूम आईस तो देख लिए हमारी रोम आईसी भी बस बैट नहीं वाली है तो देख लिए पेस्ट बाहर आ चुका है इसका मतलब यह है बैट चुकी है थोड़ी हीट हम हलकी और मार देते हैं इससे होंगा यह हमारी जो आईसी है वो प्रॉपर बैट जाएंगी तो अब बारी आ जाती है देख लिए हमारी लाईट आसी रिबॉल करने में की थकैनले चुका है अब डीश्टिंग वायर की धीमदद से साफ करके रिबॉल कर लेंगे तो इसको भी वार करेंगे में एक बार की करेंगे हमने इसको कट कुए फिर से एक बार करेंगे बहुल एक जैसे बनते हैं तो इ हमारी IC बैठने में एक की बार में बैठती है और नीचे शॉर्ट नहीं होती है तो देख लिजिए लाइट IC भी हमारी रिबॉल हो चुकी है अभी हम पेस लगा के इसे हीट मार देंगे तो अब हमारी बारी आ जाती है फोन फिटिंग की तो हम फोन पुरा फिट कर लेते हैं और आपको चेक करके बताते हैं अगर आपको कोई फोन रपैर के लिए दालना है तो नीचे दिएवे नंबर पर आप कॉंटेक्स जरूर कीजिए तो देख लिजिए बस हमारा फोन उसके बाद ये बेक पैनल भी फिट कर लेना है तो देख लिजिए फून कम्प्लेट फिट हो चुका है आप फून अन करते हैं देख लिजिए हमारा फोन अन हो चुका है अगर आपको इसी तरीके से वीडियो देखना है तो चैनल जरूर सब्क्राइब कीजिए तो चलिए मिलेंगें आपसे नेक्ट वीडियो में ओके बाइबाइबाइब